नमस्कार दोस्तों, MK NURSING academy पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं महेश कुमार। आज हम समझेंगे फोरेंसिकल मेडिकल साइंसेस, यानी कि फोरेंसिक्स में जब कोई व्यक्ति death हो जाता है तो उसके लिए एक स्पेशल टर्म्स होती है, उस टर्म्स को आज हम समझेंगे। यह टर्म्स हमारे नर्सिंग सेक्टर में भी आती है, क्योंकि जब कोई पेशेंट्स की death हो जाती है तो उसके बाद में कुछ सिम्टम्स नज़र आते हैं, जो आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि व्यक्ति के मरने के बाद उसकी बॉडी बिल्कुल ठंडी पड़ जाती है और कुछ बॉडी जो है उसकी बिल्कुल टाइटनेस आ जाती है, बॉडी में स्टिफनेस आ जाती है, कड़क आ जाती है। इसके अलावा और भी चेंजेस बॉडी में देखे जाते हैं, उन चेंजेस को आज हम समझेंगे कि उनको मेडिकल साइंसेस में किस टर्म से नाम से जाना जाता है। तो वीडियो को शुरू से एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए देखते हैं। ये Stages of death के अंतर्गत आती है। वैसे तो मरने के बाद व्यक्ति के मरने के बाद लगभग सात स्टेजेस होती है, लेकिन हम सिर्फ यहाँ पर चार स्टेजेस को समझने वाले हैं, क्योंकि यही इम्पोर्टेंट स्टेजेस होती है मरने के तुरंत बाद जो चेंजेस आते हैं बॉडी में उनको समझते हैं। ये बिल्कुल सीक्वेंस वाइज हम इसकी ट्रिक भी बताएंगे आपको, लेकिन पहले इनको समझते हैं अपन। पहला है अपना Pallormortis. Mortis वर्ड सभी में यूज होगा। यह है अपना Pallormortis. Pallormortis यानी कि मरने के बाद डेड बॉडी में किस तरह के सिम्टम देखे जाएंगे, तो इस बॉडी में पेलनेस देखी जाएगी, बॉडी जो है बिल्कुल पेल पड़ जाएगी, वाइट पड़ जाएगी। वो इसलिए होता है कि मरने के बाद जो है सर्कुलेशन रुक जाता है, सर्कुलेशन रुक जाता है और कैपिलरी सर्कुलेशन जो होता है उसमें ब्लड फ्लो नहीं करता है, कार्डियक आउटपुट बिल्कुल जीरो हो जाता है। इस कारण से क्या होता है कि डेड बॉडी में Pallormortis साइनम्स देखा जाता है, पेल, पेलनेस या वाइट स्किन देखी जाएगी मरने के बाद। कितनी टाइमिंग के बाद हम इस साइन को ऑब्जर्व कर सकते हैं, यानी कि किसी व्यक्ति की death हो गई तो उसके मरने के बाद लगभग पंद्रह से पच्चीस मिनट के बाद हम Pallormortis को देख सकते हैं, यानी कि उसकी बॉडी, उसकी स्किन में पेलनेस या वाइट कलर्स यहाँ पर शो होएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट साइनम्स को समझते हैं अपन, वो है Algormortis. Algormortis जो है कोल्डनेस से रिलेटेड है, यानी कि मरने के बाद व्यक्ति की बॉडी में बिल्कुल ठंडाई, एक ठंड सी आ जाती है, कोल्डनेस आ जाती है बॉडी में, ठंडा पड़ जाता है शरीर, आपने भी सुना होगा। तो इसी टर्म्स को Algormortis कहते हैं, A L G O R M O R T S, algor mortis कहते हैं। अब ये समझते हैं कि ये Algormortis क्यों होता है, क्योंकि मरने के बाद व्यक्ति में किसी भी तरह का ब्रेन, ना कोई ब्रेन ना कोई हार्ट, किसी तरह का काम नहीं करता है। लेकिन जब हम जीवित रहते हैं तो हमारे हीट रेगुलेशंस को मेंटेन करने का काम करता है हाइपोथैलेमस। जब हाइपोथैलेमस इसमें काम करना बंद कर देगा तो ऐसी कंडीशंस में क्या होती है कि heat loss and heat productions का काम बंद हो जाता है। तो इसमें सिर्फ हीट ही जो है लॉस होगी, हीट लॉस होगी बॉडी में तो कोल्डनेस आएगी।
और उस साइन को कहेंगे Algor Mortis. Algor Mortis का टाइमिंग क्या रहती है कि मरने के जस्ट बाद से लेकर चौबीस घंटे तक ये स्टेजेस को अपन डेड बॉडी में ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है दो। नेक्स्ट देखेंगे अपन रिंगर मोर्टिस। रिंगर मोर्टिस क्या होता है? रिंगर फॉर रिंगर और आर फॉर रिजिडिटी, ठीक है, या स्टिफनेस। मरने के बाद बॉडी में जो है स्टिफनेस यानी कि बिल्कुल स्टिफ हो जाएगी, कड़क हो जाएगी बॉडी, डेड बॉडी, ठीक है। ये साइन एंड सिम्टम हम कब देख सकते हैं? यानी कि मरने के दो घंटे के बाद अगर कोई डेथ हुई है या आप इमरजेंसी में काम कर रहे हो एज ए नर्सिंग स्टाफ और आपके पास कोई डेथ बॉडी आई तो आप उसे ऑब्जर्व करके बता सकते हैं कि अगर इसकी बॉडी में रिंगर मोर्टिस के साइनम दे रहे हैं यानी कि उसकी बॉडी बिल्कुल स्टिफ हो गई है, कड़क हो गई है, तो आप बता सकते हो कि इसकी मौत लगभग दो तीन या घंटे पहले हुई होगी। ये रिंगर मोर्टिस क्या होता है, यानी कि बॉडी में स्टिफनेस क्यों आती है मरने के बाद? तो मरने के बाद स्टिफनेस इसलिए आती है क्योंकि बॉडी में जो है वो मसल्स में केमिकल चेंजेस होता है, इसलिए उस केमिकल चेंजेस की वजह से मसल्स बिल्कुल रिजिड हो जाती है यानी कि स्टिफ हो जाती है। तो ऐसी कंडीशंस को कहते हैं रिंगर मोर्टिस, ठीक है। ये हमारी जो है स्टेज की थर्ड स्टेज होती है, डेथ की थर्ड स्टेज होती है। लास्ट होती है livor mortis. Livor mortis four stage of death में लास्ट और फोर्थ स्टेज जो होती है, इसमें क्या होता है, इसमें discoloration of the body, body में डिस्कलेशंस को देखा जाएगा। वो क्यों होता है? क्योंकि बॉडी में क्या है कि जब जब तक हम जीवित होते हैं तो हमारा हार्ट काम कर रहा होता है और हार्ट का काम होता है ब्लड को पंप करना। ब्लड बॉडी के इस निचले हिस्से में भी ब्लड पंप करता है और ऊपरे हिस्से में भी ब्लड पंप करता है, लेकिन मरने के बाद क्या होता है कि हार्ट बिल्कुल काम नहीं करता है। तो ऐसी कंडीशंस में ब्लड ऊपर नहीं जा पाएगा क्योंकि ऊपर बॉडी के ऊपरी हिस्से में ब्लड को भेजने के लिए एक फोर्स की ज़रूरत होती है और फोर्स हार्ट लगा नहीं पाता है ऐसी कंडीशंस में। तो ऐसी कंडीशंस में क्या होता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है ब्लड में। ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से ब्लड बिल्कुल बॉडी के निचले हिस्से में जमा हो जाता है और वो जमा होने के कारण से उसकी हमारे शरीर में, बॉडी में, उस डेड बॉडी में पर्पलिश रेड डिस्कलेशंस को देखा जाएगा, यानी कि इस तरह के बॉडी के निचले हिस्से में एक ब्लड जाके जमा हो जाएगा, ऊपर जा नहीं पाएगा क्योंकि हार्ट जो है कार्डियक आउटपुट है, हार्ट काम करना बिल्कुल बंद कर चुका है। ये साइन एंड सिम्टम्स मरने के दो या चार घंटे के बाद देखा जाएगा। तो ये हमने देखा Four Stages of death, यानी कि मरने के बाद इमीडिएट मरने के बाद कौन सी स्टेजेस को देखा जाएगा, तो फोर स्टेजेस है हमने यहाँ पर डिस्कस किया। पहली है Pallormortis, दूसरी Algor Mortis, तीसरी रिंगर मोर्टिस और चौथी है Livor Mortis. इन सबको समझा। अब आप सोच सकते हो कि इन चीज़ों को कैसे याद करेंगे, शायद आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा, लेकिन इस मुश्किल को हम आसान बना देते हैं। इसके लिए हमने एक ट्रिक बनाई है जिसे कहते हैं पी ए आर एल।
Pearl. और पर्ल के पीछे आप मोर्टिस जोड़ देना क्योंकि मोर्टिस इन सब में यूज होता है। तो Pallormortis ये बिल्कुल सीक्वेंस की वजह से आप इसे ऊपर नीचे करोगे तो ये सीक्वेंस बिगड़ जाएगी, क्योंकि Pallormortis first फर्स्ट स्टेज होती है और ये सेकंड स्टेज होती है, ये थर्ड स्टेज होती है और ये फोर्थ स्टेज होती है। तो ये, ये सीक्वेंस है, आप ऐसे देख सकते हो। P for pallor, A for algor mortis, R for rigor mortis और एल फॉर Livor Mortis. तो आप इसको ऐसे ही याद कर सकते हैं, पर्ल प्लस मोर्टिस। ठीक है, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.